necklace बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये बुकरम का पीस लिया है। आप किसी भी प्रकार का बुकरम का पीस ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे पेस्टिंग बुकरम का यूज़ किया हुआ है। अब मैंने यहाँ पे एक बोतल ले ली है। ये नेल पेंट की बॉटल है। आप देवी जी के गले के नाप के हिसाब से बॉटल का नाप ले सकते हैं। अब हम इस पीस को कट कर लेंगे। कट करने के बाद ये कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे चैन लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे जरकन चैन भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे ये पर्ल चैन ले रही हूँ। इसको यहाँ पे हम फेविकॉल की मदद से चिपका लेंगे। आप चाहें तो फेविकॉल से भी चिपका सकते हैं। मैं यहाँ पे फैब्रिक ग्लू से इसको चिपका रही हूँ। इसको गले की तरफ अच्छे से लगा लेंगे। अब हम यहाँ पे ये पर्ल चैन लगा लेंगे। इसको गले के हिसाब से गोलाई में लगाएंगे, जहाँ पे हमने फेविकॉल लगाया था, अपना फैब्रिक ग्लू लगाया था। और इसको अच्छे से हम सेट कर लेंगे। मैं यहाँ पे टूथपिक का यूज़ कर रही हूँ। इसको सेट करने के लिए आप किसी और प्रकार की स्टिक का भी यूज़ कर सकते हैं। सेट करने के बाद इस पर्ल चैन को हम नेल कटर की हेल्प से कट कर लेते हैं। इस प्रकार से हमारी ये जो बॉल चैन है ये अच्छे से सेट हो चुकी है। अब यहाँ पे हम एक और लेयर लगाएंगे इस पर्ल चैन की। फिर से यहाँ पे फैब्रिक ग्लू लगा लेते हैं। ये बॉल चैन जो लगेगी, ये पर्ल चैन जो लगेगी यहाँ पे, ये बिल्कुल इसके पास में ही लगेगी और इसमें अच्छे से हम इस ग्लू को फैला लेते हैं, जिससे हमारी जो चैन है वो अच्छे से सेट हो जाए। ग्लू लगाने के बाद अब हम यहाँ पे अपनी ये पर्ल चैन लगा लेते हैं। इसको भी हम ऐसे ही लगाएंगे जैसे कि हमने ऊपर वाली चैन लगाई थी, फर्स्ट लेयर लगाई थी, इसी प्रकार से इसको भी हम अच्छे से सेट कर लेते हैं।
दोनों लेयर लगाने के बाद इसको अच्छे से सूखने के लिए रख देंगे। यहाँ पे देखिए इस पीस को हमने थोड़ा सा सुखा लिया है। अब हम यहाँ पे कुंदन लगाएंगे। ये हम स्क्वायर शेप के कुंदन लगाएंगे। अब हम यहाँ पे फैब्रिक ग्लू की हेल्प से इन कुंदन को यहाँ पे चिपका लेंगे। थोड़ी थोड़ी दूर पे हम इस ग्लू को अप्लाई करेंगे और इसके ऊपर हम इन कुंदन को लगा लेंगे। इन कुंदन को हमें बर्फ़ी के आकार की तरह से लगाना है, यानी इनकी नोक जो है वो नीचे की तरफ आनी चाहिए। देखिएगा कुछ इस प्रकार से हम इसको लगाएंगे, जिससे नीचे की तरफ से थोड़े से नोकीले से रहें। इस प्रकार से हमने ये सारे कुंदन लगा लिए हैं। अब हम यहाँ पे एक छोटे वाले कुंदन लगाएंगे। ये गोल शेप में है, बिल्कुल बिंदी के डिज़ाइन के, बहुत छोटी सी बिंदी के डिज़ाइन के। अब ये दो कुंदन के बीच में जो दूरी है, गैप जो आ रहा है बीच बीच में, हम यहाँ पे थोड़ा सा ग्लू लगाएंगे और इन कुंदन को यहाँ पे चिपका लेंगे। ये देखिएगा हमने इसको अच्छे से सुखा लिया है। अब ये कुंदन जो है सारे सेट हो गए। अब हम यहाँ पे कटिंग करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा पीस छोड़कर बुकरम का अब हम यहाँ पे कटिंग कर लेते हैं। ये देखिएगा दोस्तों, ये हमारा पीस आ गया है कटिंग होकर। अब हम यहाँ पे ये पल चैन लगाएंगे जो हमने एक्स्ट्रा बुकरम का पीस छोड़ा था उसके ऊपर। अब हम यहाँ पे अच्छे से ग्लू लगा लेते हैं। इसको अच्छे से फैलाकर लगाइएगा। ये देखिएगा मैंने यहाँ पे सारे में फेविकॉल लगा लिया है। अब हम इस बॉल चैन को लगाएंगे। ग्लू वाली जगह पर हम इस बॉल चैन को लगा लेंगे। इसके छोटे छोटे पीसेस कट करेंगे नेल कटर की हेल्प से। ध्यान रहे ये जितना भी एक्स्ट्रा पीस है इसको हमें कवर करना है इस बॉल चैन से, इसलिए इसके छोटे छोटे पीसेस ही कट करिएगा।
इस तरीके से ये सारे में इस तरीके की बॉल चैन लगा लीजिएगा। ये देखिएगा, यहाँ पे मैंने इस पीस में सारे में ये पर्ल चैन लगा ली है। अब हम यहाँ पे डोरी लगाएंगे। ये मैंने ग्रीन कलर के धागे लिए हैं, आप किसी और कलर के भी ले सकते हैं। साथ ही साथ मैंने ये बुकरम का पीस लिया है। इस बुकरम के पीस पे हम ये डिज़ाइन ड्रॉ करेंगे। इस डिज़ाइन को हम अच्छे से ड्रॉ कर लेते हैं। ड्रॉ करने के बाद इस पीस को हम काट लेते हैं। कट करने के बाद ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इसके ऊपर हमें ये necklace लगाना है। इससे पहले हम ये दोनों जो धागे हैं इनको लगाएंगे। इसके लिए मैं यहाँ पे ये फैब्रिक ग्लू अप्लाई कर रही हूँ इस necklace के ऊपर। चारों तरफ ये अच्छे से लगा देंगे ग्लू हम। ये ग्लू लगाने के बाद ये जो धागे हैं, हरे धागे, ये दोनों तरफ लगा लेंगे। मैं यहाँ पे सेंटर पॉइंट चूज़ कर रही हूँ इन धागों के लिए और धागों के ऊपर थोड़ा सा और लगा दिया है मैंने ग्लू, जिसे चिपकाने में आसानी हो। अब ये बुकरम का पीस जो है इसको चिपका लेती हूँ। अच्छे से इसको सेट कर लेंगे और सूखने के लिए इसको रख देते हैं। अब हम यहाँ पे बड़ा necklace बनाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे ये बुकरम का पीस लिया है, इसको फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे हम नेक का डिज़ाइन लगाएंगे। नेक का डिज़ाइन हमें ज़्यादा गहराई में नहीं लगाना है। हम एक दो पॉइंट नीचे यहाँ पे गहराई लेंगे और थोड़ा सा फैलाकर इसमें नेक का ये डिज़ाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने के बाद ये देखिएगा, ये पूरा नेक का डिज़ाइन आ गया है, थोड़ा सा फैला हुआ है। अब मैं इस पर फैब्रिक ग्लू अप्लाई कर लेती हूँ। थोड़ा सा इसको अच्छे से फैला लेना आप, इससे अच्छे से ये पर्ल चैन जो है इस पर चिपक जाएगी। इस पर ये जो पर्ल चैन है इसको अच्छे से आप सेट कर लीजिएगा। सेट करने के बाद इसको एक्स्ट्रा चैन को नेल कटर की हेल्प से कट कर लीजिएगा। देखिए इस प्रकार से ये चैन सेट हो जाएगी। अब हम इसमें एक और लेयर लगाएंगे। ये इसके बिल्कुल पास ही बनेगी ये लेयर। अच्छे से ग्लू इसमें फैला देंगे।
इसमें भी हम ये जो पर्ल चैन है, इसको अच्छे से सेट कर लेते हैं। सेट करने के बाद ये एक्स्ट्रा पर्ल चैन को हम नेल कटर की हेल्प से कट कर लेंगे। ये दोनों लेयर हमारी बनकर तैयार हो गई हैं, यहाँ पे चिपक गई हैं अच्छे से। अब हम यहाँ पे ये कुंदन लगाएंगे स्क्वायर शेप के। जैसे हमने छोटे necklace में लगाया था सेम उसी तरीके से यहाँ पे हम बड़े necklace में इसको लगा लेंगे। यहाँ पे मैंने ये सारे कुंदन लगा लिए हैं। अब हम यहाँ पे ये छोटे वाले कुंदन लगाएंगे।
ऊपर की तरफ इन दोनों कुंदन के बीच में लगाएंगे इन पतले पतले छोटे छोटे कुंदन को। ये यहाँ पे मैंने बहुत छोटे साइज़ के कुंदन लिए हैं। आप चाहें तो यहाँ पे कोई नग भी ले सकते हैं सिल्वर कलर में या गोल्डन कलर में, ये आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। अगर यहाँ पे आप कोई कलरफुल necklace बना रहे हैं तो आप यहाँ पे कलरफुल कुंदन भी ले सकते हैं, कलरफुल स्टोन्स भी ले सकते हैं यहाँ पे। इस तरीके से पूरा करने के बाद मैंने यहाँ पे इसमें कटिंग कर ली है। इस तरीके से देखिएगा, जैसे मैंने छोटे वाले necklace में कटिंग करी थी। अब यहाँ पे मैं ये पर्ल चैन लगा दूंगी।
ये देखिएगा दोस्तों, पर्ल चैन लगाने के बाद ये कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। ये अच्छे से सुखा लिया है हमने। अब मैंने यहाँ पे ये दो बुकरम के पीस कट करे हैं। ये थोड़े से लंबाई में कट करे हैं मैंने यहाँ पे ये पीस। इन दोनों पीस को मैं इस पीस के ऊपर मेन पीस के पीछे चिपकाऊंगी। यहाँ पे हम पहले अपना मेन पीस ले लेते हैं, उसके ऊपर हम यहाँ पे अपना ये ग्लू जो है इसको अप्लाई करेंगे। ग्लू अप्लाई करने के बाद हम ये बुकरम का पीस लगाएंगे। आधा पीस यहाँ पे इस पैच के ऊपर आएगा और आधा पीस ऊपर की तरफ रहेगा। इसी प्रकार से हम दूसरी तरफ भी ये पीस लगा लेंगे। इनको अच्छे से सेट करने के बाद थोड़ा सा इसको सूखने देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे ये बॉल चैन जो है, ये जो पर्ल चैन है, इसको कट करेंगे। कट करने के बाद मैंने यहाँ पे ये सेम साइज़ की कट करी है। तीन एक तरफ लगानी है मुझे, तीन एक तरफ लगानी है। तो मैंने टोटल यहाँ पे छः पर्ल चैन कट करी हैं, इक्वल साइज़ में करी हैं। जितनी आपको लंबी चाहिए आप उस हिसाब से इसकी लंबाई तय कर लीजिएगा। ये बुकरम के बचे हुए पीस पे मैं यहाँ पे ग्लू लगा लूँगी और इस तरीके से मैं यहाँ पे इन चैन को चिपका लेती हूँ।
यहाँ पे मैंने इन तीनों चैन को चिपका लिया है। सेम तरीके से मैं दूसरी तरफ भी यहाँ पे इन चैन को चिपका लेती हूँ। ये देखिए दोनों तरफ मैंने इन तीनों चैनों को चिपका लिया है। अब इनको एक सारा कर लेंगे। अब हम ऊपर की तरफ यहाँ पे इन चैन्स को चिपकाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे ये दो पीस बुकरम के कट करे हैं। इनकी मोटाई चैन के हिसाब से रखी है मैंने। इन पीस पे अच्छे से आप ग्लू लगा लीजिएगा। ग्लू लगाने के बाद एक एक करके इन चैन को हम यहाँ पे इस पे अच्छे से चिपका लेंगे। इसी प्रकार से हम दूसरी तरफ भी इन चैन को चिपका लेंगे। ये देखिएगा दोनों तरफ ये चिपक गई है। अब मैंने यहाँ पे ये दो गोटे के पीस लिए हैं और बुकरम के पीस भी लिए हैं। ऊपर वाली तरफ को हम अच्छे से ये देखिएगा फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे मैं ग्लू अप्लाई कर लेती हूँ। अब दोनों तरफ एक एक करके ये गोटा जो है ये चिपका लेती हूँ। पहले वाले necklace में मैंने यहाँ पे आपको धागा लगाना बताया था, इस वाले उसमें necklace में मैं गोटा लगाना बता रही हूँ। मैं इस तरीके से आपको दोनों तरीके से टाई करना बताऊँगी कि आप यहाँ पे धागा भी लगा सकते हैं और गोटा भी लगा सकते हैं। अब ऊपर की तरफ से हम यहाँ पे जो हमने कट करे थे छोटे-छोटे पीस, इनको लगा लेंगे और इनको अच्छे से सेट होने देंगे।
ये देखिएगा दोस्तों, इस प्रकार से हमारे ये जो लंबा हार है और जो छोटा वाला गले से टच हुआ हुआ, ये दोनों बनकर तैयार हो चुके हैं। आप चाहें तो देवी जी को इस प्रकार से भी ये दोनों हार एक साथ पहना सकते हैं, या फिर आप अपनी इच्छा अनुसार लंबा हार या छोटा हार जिस प्रकार से आप बनाना चाहें ये दोनों हार बना सकते हैं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें। और वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।